दोस्तों, अब बात करते हैं soil soil health card scheme की, यानी कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना के बारे में। दोस्तों, सरकार इसके तहत किसानों को उनकी कृषि भूमि की उर्वरकता के आधार पर सॉइल हेल्थ कार्ड जारी किया है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के श्री गंगानगर ज़िले के सूरतगढ़ में सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ किया। समारोह में प्रधानमंत्री ने कृषि कर्मण अवार्ड 2013 और 2014 भी उस टाइम प्रदान किए थे। प्रधानमंत्री ने सॉइल हेल्थ कार्ड के लोगों का अनावरण किया तथा अड़तीस आरबी गंगानगर के किसान निर्मल सिंह पुत्र जीत सिंह उदा उदरासर, बीकानेर के किसान राम प्रताप पुत्र और भजन लाल एवं बलबीर बिश्नोई को सॉइल हेल्थ कार्ड वितरित किए। दोस्तों, मैं आपको इसलिए ये बता रही हूँ क्योंकि आपको अच्छे से जानकारी हो जाए कि अगर ये मतलब एक आपको ऐसे नॉलेज के लिए बता रही हूँ। सरकार इसके तहत किसानों को उनकी कृषि भूमि की उर्वरकता के आधार पर सॉइल हेल्थ कार्ड जारी की। इस कार्ड में मिट्टी की जाँच के बाद इस बात की जानकारी रहती है कि मिट्टी को किन उर्वरकों की ज़रूरत है, साथ ही इसमें कौन सा फ़सल बेहतर हो, कौन सी फ़सल बेहतर हो सकती है। दोस्तों, इसमें चौदह करोड़ किसानों को फ़ायदा मिलेगा। इसमें मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना के तहत आगामी तीन वर्षों में देश भर के चौदह करोड़ खेतों की मिट्टी की जाँच पर कर मृदा स्वास्थ्य कार्ड जारी किए जाएँगे। मोदी सरकार ने इसके लिए सौ करोड़ का बजट भी दिया है। मृदा स्वास्थ्य कार्ड के माध्यम से किसानों को भूमि के पोषक तत्वों के प्रबंधन का प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। मृदा स्वास्थ्य कार्ड से एकत्रित आंकड़ों एवं सूचनाएँ किसानों को आसानी से उपलब्ध रहेंगी। योजना से देश के कृषि क्षेत्र में अभूतपूर्व किस विकास होगा और खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो सकेगी। तो दोस्तों, ये मैंने आपको बताया मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना के बारे में। अब बात करते हैं हृदय, यानी national heritage city development and augmentation योजना। दोस्तों, इसकी शहरी विकास मंत्रालय ने 21 जनवरी 2015 को इस योजना की शुरुआत की। इसका मुख्य उद्देश्य हेरिटेज सिटीज़ के विकास पर है। मार्च 2017 तक इस योजना के मद में 500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। अजमेर, अमरावती, अमृतसर, द्वारका, गया, कांचीपुरम, मथुरा, पुरी, वाराणसी, वेलंकनी और वारंगल में इसके तहत काम हो रहा है।
दोस्तों हृदय जो योजना है, विरासत शहर विकास और विस्तार योजना, ये हिंदी में आ, मैंने आपको बताया इसका और ये इंग्लिश में फुल फॉर्म मैंने आपको बताया था हृदय का हृदय का sorry national heritage city development and augmentation योजना। दोस्तों इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो यही है कि सुलभ लोगों को इस योजना के हेरिटेज सिटीज़ के विकास पर है। इसकी शुरुआत इसकी जो इसको स्टार्ट किया था विकास मंत्रालय ने 21 जनवरी 2015 को। इसमें जो है इसकी आत्मा को भारतीय शहरों की जो आत्मा के पुनरुद्धार के लिए केंद्रीय योजना है ये। हृदय समावेशी और एकीकृत दृष्टिकोण के माध्यम से दोस्तों विभिन्न हितधारकों जैसे सरकारी एजेंसियाँ हो गई और आपका स्थानीय निकाय हो गई, गैर सरकारी संगठनें और नागरिकों को सांस्कृतिक विरासत कायाकल्प के प्रयासों का एकीकरण है इस मतलब योजना में और शहरी योजना और आर्थिक विकास एवं प्रबंधन को एक मंच के माध्यम से भारत के ऐतिहासिक शहरों को सतत विकास को लक्षित करने की दृष्टि से भारत सरकार की एक मिशन मोड परियोजना है ये। इसका जो मिशन है हृदय परियोजना का उद्देश्य जो है सुलभ जानकारी पूर्ण और सुरक्षित माहौल के भारत को प्रत्येक शहर के अद्वितीय विशेषताओं के प्रदर्शन द्वारा संरक्षण संरक्षण और विकास महत्व पर लोगों का ध्यान आकर्षित करने और भारतीय शहरों की आत्मा का पुनरुद्धार करना है। दोस्तों, इस योजना का उद्देश्य जीवन की समग्र गुणवत्ता में सुधार के साथ स्वच्छता, सुरक्षा, पर्यटन, विरासत, पुनरुद्धार, आजीविका का विशेष ध्यान देना है। शहरों की सांस्कृतिक पहचान को बनाए रखना है, विरासत शहरों के लिए सामरिक और नियोजित विकास का कार्य करना है। तो ये दोस्तों मैं आपको बता रही थी हृदय जो योजना है। और अब बात करते हैं दोस्तों इंद्रधनुष योजना की। दोस्तों ये योजना जो है उद्देश्य बच्चों में रोग प्रतिरक्षण की प्रक्रिया को तेज गति देना है। दोस्तों ये जो वीडियो हम है खास तौर से Hindi Medium स्टूडेंट्स के लिए बना रहे हैं। डेली हम पाँच से आठ ये वीडियो लेके आते हैं आपके लिए। तो आज हम लाइव ना करके आपको बाद में ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं। तो चलिए, इसमें 2020 तक बच्चों को सात बीमारियों जैसे कि डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, टीबी, खसरा और हेपेटाइटिस बी से लड़ने के आ, लड़ने के लिए जो वैक्सीन है उसकी व्यवस्था की गई है। मिशन इंद्रधनुष भारत अभियान को भारत सरकार के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय सभी बच्चों को टीकाकरण के अंतर्गत लाने के लिए मिशन इंद्रधनुष को सुशासन दिवस के 15 दिसंबर के अवसर पर प्रारंभ किया गया था।
15 दिसंबर 2015 के अवसर पर प्रारंभ किया गया था। इंद्रधनुष के सातों रंगों को प्रदर्शित करने वाला मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य उन बच्चों का 2020 तक टीकाकरण करना है जिन्हें टीके नहीं लगे हैं, या डिप्थीरिया, बलगम, टिटनेस, पोलियो, तपेदिक, खसरा तथा हेपेटाइटिस बी को रोकने जैसे सात टीके आंशिक रूप से लगे हैं। ये कार्यक्रम हर पाँच साल, हर साल पाँच प्रतिशत, सॉरी, हर साल पाँच प्रतिशत या उससे अधिक बच्चों के पूर्ण टीकाकरण में तेज़ी से वृद्धि के लिए विशेष अभियानों के ज़रिए चलाया जाएगा। पहले चरण में देश के 201 जिलों की पहचान की गई है, जिसमें 50 प्रतिशत बच्चों को टीके नहीं लगे हैं या उन्हें आंशिक रूप से टीके लगाए गए हैं। इन जिलों को नियमित रूप से टीकाकरण के लिए स्थिति सुधारने के लक्ष्य बनाया जाएगा। मंत्रालय का कहना है 201 जिलों में से 82 ज़िले केवल चार राज्य उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश तथा राजस्थान है और चार राज्यों में 42 जिलों में 25 प्रतिशत बच्चों को टीके नहीं लगाए गए हैं या उन्हें आंशिक रूप से टीके लगाए गए हैं। भारत सरकार भारत में टीकों से वंचित या आंशिक टीकाकरण वाले करीब 25 प्रतिशत बच्चे हर साल कई राज्यों में एटी टू जिलों में है। मिशन इंद्रधनुष के तहत पहले चरण में 201 जिलों को सर्वोच्च प्राथमिकता देने का लक्ष्य तय किया गया है तथा 2015 में दूसरे चरणों में भी कई जिलों को लक्ष्य बनाया गया था। मिशन के पहले चरण का कार्यान्वयन 201 कुछ प्राथमिकता वाले जिले में स्टार्ट कर दिया गया है और ये विश्व स्वास्थ्य दिवस से आरंभ भी कर दिया गया है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया अभी मिशन इंद्रधनुष के बारे में। इसे 25 दिसंबर 2014 को केंद्रीय मंत्री जेडप्पा लॉन्च किया। दोस्तों ये एक बार और देख लीजिएगा, कहीं इसे है कि 15 दिसंबर है और कहीं है शायद ये 25 दिसंबर, बट मुझे लग रहा है ये 15 दिसंबर है, इसमें मिसप्रिंट हो गया है 25 दिसंबर। आप भी एक बार चेक कर लीजिएगा। मुझे तो यही लग रहा है कि ये 15 दिसंबर नहीं, ये सॉरी 15 दिसंबर है, 25 दिसंबर नहीं है। आप भी एक बार चेक कर लीजिए। चलिए अगर हम बाद में दे, ये देख भी लेंगे बाद में भी। हाँ सॉरी फ्रेंड्स, ये 25 दिसंबर 2015 ही है, पंद्रह दिसंबर नहीं है। ये गलत इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी। ये 25 दिसंबर 2014 ही है। मुझे लग रहा था कि ये 15 दिसंबर है, तो आप करेक्ट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। दोस्तों भारत के गांवों को आबाद बिजली आपूर्ति लक्ष्य करते हुए इस योजना की शुरुआत की गई थी। सरकार गांवों तक चौ, मतलब 24 घंटे बिजली पहुँचाने के लिए इस योजना के तहत पचहत्तर हजार छह सौ करोड़ रुपए खर्च करने वाली ये योजना है। ये योजना राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना के रिप्लेसमेंट के तौर पर लाई गई है। अब बात करते हैं दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना।
दोस्तों, ये योजना ग्रामीण जगत के युवाओं को रोज़गार के अवसर मुहैया कराने के लिए लक्षित है। दोस्तों, ये वाला जो पार्ट है, हम नेक्स्ट उसमें वीडियो में कंप्लीट करेंगे आपका।